आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हो, पूरी शिद्दत और मेहनत से अपने ड्रीम के लिए लगे हुए हो। ये जो सीरीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं एडुटेरिया का, जो आपका भी 50 दिन का जो 50 प्रैक्टिस सेट जो सर करवा रहे हैं, ठीक है, उसमें सेट नंबर सेवन का हम मैथ्स का पेपर आपके लिए सॉल्व कर रहे हैं। इसी तरीके से हर एक सेट का आपके लिए सॉल्व कर दिया जाएगा और हर दिन जो वीडियो आएगा प्लीज़ उसको आप ज़रूर सॉल्व करें। पहले आप क्या करें, पहले जो भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है, उस प्रोसेस को स्लोली स्लोली सीखें और फिर एक बार और सेम पांच क्वेश्चंस को स्पीड में करने की कोशिश करें। स्टार्ट करते हैं। देखिए, याद रखिएगा, अगर आपको दरोगा बनना है तो जो फाइनल होगा, मतलब प्री मेन सब चीज होने के बाद भी अगर कोई एक सब्जेक्ट जिसके थ्रू आप फाइनल मेरिट में पहुंचोगे वो है आपका मैथ्स एंड रीजनिंग, जिसे मैथ्स का जो टारगेट होगा वो आपका ज़्यादा होगा। इस बार भी 64 पोस्ट में 70 क्वेश्चन सिर्फ जीके के थे, जीके जीएस के आपका मेंस में, बाकी 30 क्वेश्चंस आपके मैथ्स और रीजनिंग से। तो आप समझ लो, अगर आपका मैथ्स एंड रीजनिंग स्ट्रांग है तो आप बहुत बड़े दावेदार हो, क्लियर है ये चीज़, ठीक है। इसलिए हमने मैथ्स रीजनिंग आपको ऐप पे ऑलरेडी पढ़ा दिया है, आप मेहनत जरूर कीजिए, जो नहीं बनता है आप भेजिए मुझे, ठीक है। चलिए, तो पहला क्वेश्चन है कि पंकज ने 1950 रुपए की कीमत पर एक मोबाइल फोन को, ठीक है, 25% हानि पर बेच दिया। मतलब बोला है पंकज कोई लड़का है जिसने क्या किया, 1950 रुपया की कीमत पे किसी मोबाइल को बेच दिया, जिससे क्या हुआ है उसको 25% का उसको हानि हो गया, ठीक है। अब बोला है, अब उसने हानि कर लिया, अब बोला है कि अगर उसे 30% का अगर उसे प्रॉफिट कमाना है तो उस मोबाइल को वो कितने पे बेचे। देखिए 30% अगर प्रॉफिट कमाना है तो हमें सबसे पहले तो ये पता करना पड़ेगा कि क्रय मूल्य क्या है, क्योंकि अगर क्रय मूल्य मुझे पता चल गया, सीपी पता चल गया हमें, कॉस्ट प्राइस अगर हमें पता चल गया तो सिंपल है, हम उसका 130% निकाल देंगे। देखिए, तो इसका सबसे सिंपल एक मेथड आपको पता होगा इस टाइप के क्वेश्चंस को करने से पहले, पहले आप सीपी निकालना सीखो। सीपी हम कैसे निकालते हैं, जो क्रय मूल्य होता है सीपी इक्वल टू होता है आपका एसपी। मैं इसलिए लिख के आपको समझा रहा हूँ, बाकी आपको समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक बार आप बस समझ लीजिए। 100 लिखेंगे और नीचे हम लोग लिखते हैं क्या, आपका 100 प्लस माइनस आपका चाहे प्रॉफिट होगा चाहे आपका लॉस होगा। अगर प्रॉफिट होगा तो 100 प्लस प्रॉफिट लिखोगे, अगर लॉस होगा तो 100 माइनस लॉस लिखोगे। इस केस में हमारा एसपी क्या है, विक्रय मूल्य क्या है, तो 1950 है, ठीक है, 1950 लिख देंगे यहाँ, हम यहाँ 100 लिखेंगे, ठीक है, और नीचे क्या लिखेंगे हमारा 100, क्योंकि हमारी लॉस हुआ है तो 100 माइनस क्या लिखेंगे, 25 लिखेंगे, तो हमें नीचे कितना आ जाएगा हमारा, आ जाएगा यहाँ 75। तो ये जो है आपका, ये क्या निकल गया आपका, तो ये जो बेसिकली आपका निकल गया है, ये निकल गया है आपका सीपी। अगर मैं इसको काटूं तो यहाँ आ जाएगा आपका 4, ठीक है, और यहाँ आ जाएगा आपका क्या आ जाएगा, देखिए 100 यहाँ आ जाएगा आपका 3 आ जाएगा। नहीं तो देखो आप एक चीज़ और कर सकते हो, ठीक है, आप इसको ऐसे ही रहने दीजिए, देखिए इतना क्यों माथा पेची करें, सौ बाई पचहत्तर ही आप इसको रहने दो। ये आपका क्या निकल गया, ये आपका सीपी निकल गया। तो सीपी को हम इस तरीके से रख देते हैं सौ बाई पचहत्तर। इसका हमें क्या निकालना है, 130% निकालना है, तो हम यहाँ 130 बाई डायरेक्टली हम 100 कर देते हैं क्योंकि हमें इजी होगा कैलकुलेशन में, ठीक है। तो ये 100 से ये 100 कट जाएगा, 100 से 100 कट के अब मेरा बचा क्या, तो देखिए 195 इंटू में 13 लिख सकता हूँ, 13 मैंने कर दिया, ये यहाँ एक जीरो बचा, यहाँ एक जीरो बचा, इसको मैं 100 यहाँ लिख देता हूँ और नीचे में लिख दूंगा 75। बस कैलकुलेशन का, क्योंकि मेन चीज देखिए मैथ्स आता सबको है, अगर आप थोड़ा भी, मेन चीज है कैलकुलेशन, आप कितना फास्ट करते हो, ठीक है, उसी का खेल है। अगर आप फास्ट कर लिए तो आपका जो एग्जाम में प्रेशर है तुरंत डाउन हो जाएगा। देखिए तो आप 25 4 जा करोगे, 25 3 जा करोगे, हो गया यहाँ, समझ में आया। अब देखो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका जो आ जाएगा 3380 आ जाएगा। आप बोलोगे सर इसको कैसे सॉल्व करना है, तो इसको आप 3 से कर सकते हो, ठीक है। तो 3 से करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ 6 आ जाएगा, 18 हो जाएगा, यहाँ 5 आ जाएगा। तो 65 इंटू फिर से 13 अगर आप करते हो तो आपका आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा आपका 65 इंटू थर्टीन इंटू फोर अगर आपको करोगे, क्योंकि थर्टीन फोर जा कितना हो जाएगा आपका 52 हो जाएगा, और 52 इंटू सिक्सटी फाइव करोगे तो आपका आ जाएगा 3380 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो 65 इंटू थर्टीन फोर जा 52 करोगे, 3380 आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ए, ठीक है, सिंपल कर लोगे। चलिए नेक्स्ट है आपका A is to B equal to अनुपात का ये क्वेश्चन है, A is to B equal to three is to four दिया। हम ये सब चीज़ पढ़ा चुके हैं, अगर आप पढ़े हुए हो मुझसे तो ये सब आप कर लोगे इजीली, ठीक है। ए इज टू बी मुझे दिया हुआ है कितना आपका three is to four, B is to C मुझे दिया है five is to seven, C is to D दिया है मुझे एट इज टू नाइन और ए इज टू डी मुझे निकालना है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए आपको करना क्या है, देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है आप इस तरीके से करो, ए इज टू बी लिखो, बी इज टू सी लिखो और सी इज टू डी लिखो। अब देखो ए इज टू बी मुझे क्या दिया हुआ है, तो थ्री इज टू फोर मुझे दिया है, तो मैं थ्री इज टू फोर लिख दिया। बी इज टू सी मुझे क्या दिया हुआ है, तो फाइव इज टू सेवन मुझे दिया हुआ है, ठीक है। और सी इज टू डी मुझे क्या दिया हुआ है, तो एट इज टू नाइन मुझे दिया हुआ है। अब देखो जो जगह खाली है उसको कैसे, हो सकता है आप ये पहली बार सीखे हो, अगर आप पहले अगर आपने नहीं पढ़ा इस चीज़ को, देखिए मैं बता रहा हूँ इसको एग्जाम में कैसे करना है, नहीं तो फिर करते रह जाओ। जो खाली है अब उसको कैसे भरना है, देखिए थ्री इज टू फोर है, अब इधर जो भी खाली जगह है उसमें इसके सामने जो है भरो, जैसे ये खाली जगह के सामने 4 है तो इधर दोनों 4 भर दोगे। अब इधर खाली संग जगह 5 है तो इधर आप 5 भर दोगे, इधर खाली की जगह 7 है तो ये 7 भर दोगे, इधर खाली की जगह 8 है तो ये 8 8 भर दोगे। प्लीज़ प्रोसेस ध्यान से देखिएगा। अब अगर वो मुझे कुछ भी बोले, तो मैं अगर मुझे ए इज टू डी बोला, अब देखो मुझे अगर मुझे इसमें निकालना है A is to B is to C is to D अगर मुझे निकालने वो बोलता, तब हमें ये इतना करने की जरूरत नहीं पड़ता, हम इसको इजी कर सकते थे, ठीक है। वो अभी हमें यहाँ क्या बताया गया, ए इज टू डी बताया गया। तो ए इज टू डी अगर मुझे बताएगा तो इधर का सिर्फ मल्टीप्लाई कीजिए और इधर का मल्टीप्लाई कीजिए, तो ये हो जाएगा eight into five into three is to, ठीक है, इधर क्या है four into seven into nine, ठीक है। अब देखो इसको काटो, ये फोर से ये टू से कट जाएगा, ठीक है, ये थ्री है तो ये आपका थ्री थ्री जा नाइन से कट जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा ten is to twenty one, तो ten is to twenty one इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, एक गाड़ी 60 किलोमीटर प्रति आवर गति से चार घंटे में एक निश्चित दूरी तय करती है। समान दूरी को 2.5 घंटा में, मतलब ढाई घंटा में, मान लो कोई भी एक गाड़ी है मान लो जो कि 60 किलोमीटर पर हिसाब से कोई भी एक दूरी चार घंटे में पूरी कर लेती है, दूरी नहीं पता है हमें, ठीक है। तो मान लीजिए अगर समान दूरी को अगर मुझे ढाई घंटा में अगर कंप्लीट करना है, चार घंटे में पहले करता था बट अब मुझे और स्पीड जाना है, ढाई घंटे में कंप्लीट करना है, तो आपका स्पीड कितना बढ़ाना होगा, पहले का स्पीड मुझे दिया हुआ है। तो देखो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है सबसे पहले तो आप ये समझिए, ठीक है, कि मैं बेसिक से एकदम बता रहा हूँ। देखो डिस्टेंस मुझे निकाल लो बस, डिस्टेंस क्या होता है आपका स्पीड इंटू टाइम, मतलब चाल इंटू आपका समय, तो सिक्सटी इंटू मैं फोर कर लूँगा, ठीक है। तो इससे मुझे क्या निकल जाएगा, इससे मुझे निकल जाएगा 240 किलोमीटर निकल जाएगा। मतलब मेरा डिस्टेंस कितना है तो 240 किलोमीटर है, ठीक है। अब ये 240 किलोमीटर है, ठीक है, और मेरा टाइम कितना है 2.5 है, तो अगर मैं 2.5 करता हूँ, ये पॉइंट इधर हटाओगे तो इधर आपका 10 आ जाएगा, ठीक है, 10 आ जाएगा आप। और अगर आप इसको फिर से क्या करोगे, आप इसको डिवाइड, मतलब इसको आप आ, क्या करोगे, इसको सॉल्व करोगे। देखो सॉल्व करना होता है ना, 24 इंटू इसको 100 कर लो इधर, ठीक है, इधर 100 कर लो और नीचे आप 25 ही रख लो। तो 25 अगर रख लोगे तो ये चार टाइम चला जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, 96 आ जाएगा। तो पहले का जो स्पीड था मेरा 60 था, अब का जो स्पीड है मेरा कितना है, 96 है। कितना का बढ़ोतरी आपको दिख रहा है, 36 का। तो देखो 36 जो है कितना परसेंट है आपका, 60 का, क्योंकि कंपेयर तो हमें पहले वाले से करना है। कितना का बढ़ोतरी हुआ, 36 का बढ़ोतरी हुआ, किस पे, 60 पे। तो यहाँ 60 लिख देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, तो कितना हो जाएगा 60, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखो ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये और शॉर्ट किया जा सकता है, ठीक है, बट अभी मैं बेसिक से लेके चल रहा हूँ। इतना भी अगर आप कर लेते हो तो आपका एग्जाम में ईजिली काम बन जाएगा, क्योंकि एकदम सब शॉर्ट शॉर्ट, ठीक है, इसमें ज़्यादा कैलकुलेशन आएगा तो मैं खुद इसको शॉर्ट कर दूंगा। अब यहाँ एक और, यहाँ मैं बेसिक भी आपको बताता हूँ और बताता हूँ कि एग्जाम में कैसे करना है। देखिए बारह विद्यार्थियों का औसत मुझे बीस वर्ष दिया हुआ है। एक नया विद्यार्थी आया, बोला ठीक है उसका आयु जोड़ने से क्या होता है कि औसत में एक का कमी हो जाता है, तो नए विद्यार्थी का आयु ज्ञात कीजिए, ये क्वेश्चन है। तो मान लेता हूं कि जो नया विद्यार्थी आया था उसका जो एज था मैं एक्स मान लेता हूं, ठीक है, क्या मैं मान लेता हूं, जो नया विद्यार्थी है उसका एज क्या मैं मान लूंगा, एक्स मान लूंगा, ठीक है। तो देखिए, तो 12 लोगों का कितना है, तो मैंने एवरेज बहुत अच्छे से पढ़ाया है, जाके चेक कीजिएगा। 12 लोगों का जो एज है वो 20 है, तो 12 इंटू बीस कर दूंगा, प्लस जो नया वाला है उसको मैं एक्स मान लेता हूँ, डिवाइडेड बाय टोटल कितने हैं लोग, पहले 12 था, एक और आ गया 13 हो गया। अब ये जो एवरेज है, क्योंकि ये तो एवरेज ही ना निकलेगा अभी, ये तो एवरेज निकलेगा अभी टोटल 13 का, तो 12 इंटू बीस कर दिया, प्लस एक्स कर दिया, डिवाइडेड बाय 13 कर दिया। अब देखो एवरेज क्या हुआ, एक से कम गया, अगर पहले 20 था तो अभी क्या हो गया आपका 19 हो गया, तो ये हो जाएगा 240 प्लस एक्स, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा 19 इंटू थर्टीन, ठीक है। बस आपको इतना ही इसमें करना है, ठीक है। तो अगर इसको आप करते हो तो ये आ जाएगा सत्ताईस, दो सौ सैंतालीस आ जाएगा, ये टू फोर्टी सेवन आ जाएगा, ठीक है। और x इधर होगा, 240 आप इधर ले जाओगे तो आपका कितना बच जाएगा, 7 इसका आंसर हो जाएगा। मतलब 7 जो है किसका एज है आपका, वो नए वाले स्टूडेंट का। अब जो हमने पढ़ाया उसको आपको तरीका, ये तो बेसिक है, ठीक है। अब देखो हमने आपको कैसे समझाया था कि 12 अगर विद्यार्थी है, ठीक है, और उसका एवरेज वेट कितना है ये भी आपको आना चाहिए। अगर आपको कोई सिर्फ ट्रिक से पढ़ा रहा है तो नहीं, आपको बेसिक पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत जगह आप ट्रिक भूल जाओगे या जो मैंने शॉर्ट बताया वो आप भूल सकते हो, ठीक है। अब देखो 12 लोगों को जो 12 लोग जो है इसका जो एज कितना दिया है, 20 दिया हुआ है, मतलब एवरेज दिया हुआ है 20। अब एक और आ गया मतलब 13 हो गए, और अब एवरेज क्या हो रहा है, एक से कम हो जा रहा है, पहले 20 था अब ये 19 हो गया। मतलब ये है कि जो भी लड़का आया है वो 20 से उसका कम ही एज था, क्योंकि अगर 20 होता तब तो क्या होता, 20 ही एवरेज रहता, अगर 20 से ज़्यादा होता तो उसका एज तो एवरेज भी बढ़ जाता, 20 से कम है इसीलिए तो एवरेज कम हो गया। कितना हो गया एवरेज, 19 हो गया। तो 13 लोगों का भी एवरेज कितना है, 19 है, मतलब हर किसी के पास कितना है, 19 है। तो नया वाला जो लड़का आया उसके पास अभी भी कितना है, 19 है, बट ये उसका खुद का नहीं है। क्या किया है उसने, ये 12 लोगों का एवरेज कितना, एक से कमा दिया है, तो मतलब सबसे वो एक एक लिया होगा, तो आप इसमें 12 माइनस कर दीजिए तो इसका 7 आंसर आ जाएगा। अगर ऐसे समझ में नहीं आया है आपको तो आप फुल वीडियो देख लीजिएगा, बाकी आप इस तरीके से भी कर सकते हो, बट एग्जाम में करोगे ऐसे तो कम समय में हो जाएगा।
अभी लास्ट क्वेश्चन है, देखिए सेट सेवन का, ठीक है। दो संख्याओं के बीच का अंतर क्या दिया है, मुझे पाँच दिया हुआ है, मतलब x और y का जो मुझे अंतर है वो मुझे पाँच दिया हुआ है, मतलब सिंपल है, y छोटा होगा, ठीक है, तभी तो ये पॉजिटिव में आया इधर। अब देखो यदि छोटी संख्या से पच्चीस घटाया जाए और बड़ी संख्या से में बीस जोड़ा जाए तो अनुपात जो है एक इस टू टू में आता है। अब देखो यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यही गलती होगा कि जब ऊपर में दिया हुआ है कि ऊपर वाला जो है ये आपका यदि छोटे संख्या से 25 घटाया जाए, मैं मान लेता हूँ ऊपर x, मतलब ये बड़ा वाला मैं मान लेता हूँ, ठीक है, और नीचे मैं मान लेता हूँ y, तो नीचे y में क्या छोटा वाला y मैंने यहाँ लिया है, तो y में 25 माइनस कर रहा है और x में क्या कर रहा है आपका 20 प्लस कर रहा है। अब रेशियो क्या है, तो ये नीचे ये वन जो है किसका रेशियो दिया हुआ है, ये कम वाला का, तो ये वन आएगा और ये जो है आपका ये टू आएगा, यही बस यहाँ ऊपर नीचे किया हुआ है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझना था कि पहले यहाँ जो दिया हुआ है पच्चीस जो कम कर रहा है, तो ये वन वाला जो दिया हुआ है ये किसको दिया हुआ है, छोटे वाले नंबर का। अब देखो तो ये y माइनस आपका पच्चीस हो जाएगा इंटू क्या हो जाएगा आपका यहाँ, यहाँ दो हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ हो जाएगा आपका x प्लस कितना हो जाएगा यहाँ ट्वेंटी हो जाएगा। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा आपका, यहाँ आपका टू वाई हो जाएगा, यहाँ माइनस पचास हो जाएगा और यहाँ आपका x प्लस टू हो जाएगा। अब देखो यहाँ मुझे क्या दिया हुआ है, ये देखो यहाँ क्या दिया, x के जगह y प्लस फाइव लिख सकते हैं ये पहले वाले से, तो आप x के जगह आप क्या लिख दोगे, x के जगह लिख दोगे आप y प्लस फाइव, तो यहाँ y प्लस फाइव लिख दो, यहाँ प्लस आप टू लिख दो, यहाँ है टू वाई माइनस फिफ्टी, ठीक है, यहाँ है आपका y प्लस फाइव, ये सेवन हो जाएगा आपका, ठीक है। आई थिंक हमने कुछ मिस्टेक किया क्या इधर, एक मिनट रुक जाइएगा। चलिए तो ये यहाँ हमने सिर्फ टू लिखा था, ठीक है, ये ट्वेंटी होगा, ये इधर से इधर मल्टीप्लाई होगा तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं है, नॉर्मल x प्लस ट्वेंटी आ गया है, x प्लस ट्वेंटी आ गया, और फिर से x के जगह मैंने क्या रख दिया, इधर x के जगह लिख दिया मैंने y प्लस फाइव, ठीक है, और यहाँ मेरा क्या है टू वाई प्लस फिफ्टी, ठीक है। अब देखिए अब क्या करिए, ये y को इधर लेके आओ तो यहाँ तो सिर्फ y बचेगा और ये फिफ्टी उधर चला जाएगा, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी सेवेंटी फाइव, तो y मेरा आ गया आपका सेवेंटी फाइव। तो सिंपल है, जब मेरा y सेवेंटी फाइव आ गया, मुझे x माइनस वाई मेरा यहाँ दिया हुआ है, मैं थोड़ा ज़्यादा लंबा करके दे रहा हूँ, आप इसको शॉर्ट भी कर सकते हो जल्दी जल्दी करके, ठीक है। तो y की जगह अगर आप सेवेंटी फाइव लिखोगे तो x आपका क्या आ जाएगा, आपका अस्सी आ जाएगा, तो अस्सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन थे, इसको फिर से एक बार खुद से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, और थोड़ा क्विक करने की कोशिश कीजिए। प्लीज़ कमेंट कीजिएगा कैसा लगा। इसी तरीके से हर दिन आपको मैथ सॉल्व करना है, पाँच से दस क्वेश्चन करोगे तो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा आपका। जय हिंद।